Hello aspirants, I welcome you all at Parcham classes. देखिए, हम लोग शेयर मार्केट को पढ़ रहे थे और शेयर मार्केट में हमने इक्विटी मार्केट की terminology को समझ लिया था। अब हम बॉन्ड के बारे में समझेंगे, कितने तरीके के बॉन्ड्स हैं जो करंट अफेयर में बहुत सारी terminology यूज हो रही है। Formosa bond, bond I bond, masala bond, Maharaja bond, green bond, blue bond, ESG bond, ये सब बॉन्ड्स क्या होते हैं और सबसे पहले तो ये बॉन्ड ही क्या होता है, ठीक है, इन सब चीज़ों के बारे में हम बातें करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बताना चाहती हूँ कि parcham आप लोगों की जो सबसे बड़ी परेशानी है करंट अफेयर की, उसको सॉल्व कर रहा है। 2023 का एडिशन, जिसके अंदर फुल करंट अफेयर कवरेज हो गया जनवरी से लेके दिसंबर 2022 तक का। इन सब की PDF आप लोगों को अवेलेबल होगी। इसके अंदर क्या-क्या कंटेंट होगा, जितने भी अपॉइंटमेंट्स हुई है एक साल में, जितने भी अवार्ड्स हुए हैं, जितने भी बुक्स एंड ऑथर्स से रिलेटेड न्यूज़ आई है, ऑबिचुरीज कितनी हुई हैं, state news, national, international news, index और ranking, government scheme, banking and finance की सारी news, defence and science tech की, स्पोर्ट्स एंड जितनी भी और मिसलेनियस सी न्यूज़ है वो पूरी एक साल की कवर कर ज-, करी जा रही है इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में। इंग्लिश मीडियम वाले एस्पिरेंट को भी प्रॉब्लम नहीं होगी और हिंदी वालों को भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। ये 2023 का एडिशन आप लोगों को प्रोवाइड कराया जा रहा है, जिसको हम लॉन्च करेंगे 10 जनवरी 2023 से। तो जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है वो ज़रूर हमारी ऐप पर विजिट करता रहे और ऐप को ज़रूर डाउनलोड, डाउनलोड कर लेना। parcham classes का जो ऐप है उसको डाउनलोड कर लेना, वहाँ पे आपको बाकी बची हुई सारी डिटेल्स जो है वो मिल जाएगी। करंट अफेयर का एक ही बार, मतलब वो होता है ना सौ सुनार की एक लुहार की, तो ये वो वाला काम किया जा रहा है। सारा मटेरियल आपको एक ही बार कंपाइल करके पूरा साल का दिया जा रहा है, जो कोई भी एग्जाम दे दो हर किसी में आपको हेल्प करेगा। फिर कुछ कोर्सेज की बातें कर लेते हैं। एक तो कंप्लीट हमारा SSC जीए का कोर्स है, जिसको हमारी पूरी टीम मिलके बना रही है, जिसके अंदर हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी सब कुछ कवर होगा। एक सिर्फ economics का कोर्स है जिसको मैं पढ़ा रही हूँ, बिल्कुल जीरो से हाई लेवल तक का। इकोनॉमी का कोर्स अगर आप लोग लेना चाहते हो तो ले सकते हो। दोनों ही कोर्सेज पे कुछ एक्स्ट्रा अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो use code Payal ten to get ten percent extra off. तो ये तो हो गई बातें किस तरीके से हमारे ऐप जो है आप लोगों की ज़िंदगी में मददगार साबित हो सकती है। अब आगे बढ़ते हैं अपने सिलेबस की तरफ कि बॉन्ड्स क्या होते हैं। देखो स्टूडेंट, अपना वही पुराने वाला तरीका हम अपनाएंगे, पहले कुछ लेमैन टर्म्स में समझेंगे फिर स्लाइड्स पे चलेंगे। देखो बॉन्ड क्या होता है। जैसे हम कहते हैं ना कि हमने तो बॉन्ड साइन किया हुआ है, हम तो ये काम कर ही नहीं सकते, हमने तो बॉन्ड साइन किया है। जैसे यहाँ पे एक व्यक्ति है, इस व्यक्ति की इस प्लेटफॉर्म पे नौकरी लगती है, इस व्यक्ति की इस कंपनी के अंदर नौकरी लग रही है, ठीक है, इस कंपनी के अंदर जॉब लग रही है, this person is getting job in this company. अगर इसके जॉब लग रही है इस कंपनी में, ये कंपनी इसके सामने कागज रखती है, एक पेपर रखती है, उस पेपर पे अपनी सारी टर्म्स वगैरह इसने लिखी हुई है कि अगर आपने एक बार ज्वाइन कर लिया तो आप तीन साल से पहले नहीं छोड़ सकते, आपको ऑल ओवर इंडिया कहीं पे भी नौकरी मिल सकती है, इस दिन आपको हम पेमेंट देंगे, पेमेंट इतने दिन तक डिले हो सकती है, अगर आपको छोड़ना है हमारी कंपनी को तो दो महीने पहले हमको इन्फॉर्म करोगे, वजह बताओगे, और अगर हम आपको निकाल रहे हैं तो हम भी आपको वजह बताएंगे दो महीने पहले, ऑन द स्पॉट हम भी आपको नहीं निकालेंगे। इस तरीके से कागज पे सारी टर्म्स एंड कंडीशन लिख ली जाती है। फिर जो ये एम्प्लॉय है जो अभी इसके अंदर नौकरी करना चाह रहा है वो इस कागज को पढ़ेगा और इसके ऊपर सिग्नेचर करेगा। तो ये क्या कहेगा, मैंने कंपनी का बॉन्ड साइन कर लिया। क्या कर लिया मैंने, मैंने कंपनी का बॉन्ड साइन कर लिया, यानी मैं कंपनी की सारी टर्म्स एंड कंडीशन पे एग्री करता हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, दिस इज अ बॉन्ड। ठीक है, हमने बॉन्ड साइन कर लिया। अब जैसे मैंने parcham classes के साथ बॉन्ड साइन कर लिया कि मैं आपके यूट्यूब पे रेगुलर क्लासेस दूंगी, मैं बच्चों को, अ, मतलब कि उनके वेलफेयर के लिए काम करूंगी, इस तरीके से मैंने एक बॉन्ड साइन कर लिया। मैं अब उन चीज़ों को, मैं उन, अ, टर्म्स एंड कंडीशंस को ब्रीच नहीं कर सकती। ऐसे ही parcham ने मेरे साथ कुछ बॉन्ड किया है कि मैम आपकी सैलरी इस दिन आ जाएगी, ऐसे ऐसे हम काम करेंगे, आपको ये काम करने पड़ेंगे, तो हमारे बीच में एक बॉन्ड साइन होगा। ऐसे ही यहाँ एक कंपनी है, इस कंपनी को क्या चाहिए, इस कंपनी को उधार चाहिए, इस कंपनी को लोन चाहिए। ठीक, अब यहाँ पे मैं हूं और मेरे पास बहुत सारे पैसे हैं, यहाँ पे मैं हूं और मेरे पास बहुत सारे पैसे हैं, I have lot of money, और मैं चाहती हूं कि मैं किसी को लोन दे दूं, मैं अपना मनी इस कंपनी को देती हूं, लेकिन मेरे दिल में ना एक डर बना हुआ है, कहीं ये कंपनी भाग गई तो, कहीं मुझे लॉस हो गया तो। मैंने क्या किया, इस कंपनी से एक पेपर पे सारे टर्म्स एंड कंडीशन लिखवा लिए कि पायल ने मुझे इतने रुपए दिए हैं, इतना इंटरेस्ट हम इसको देंगे, इस डेट को देंगे, इतना इंटरेस्ट इसका बनता रहेगा और इस दिन हम इसका प्रिंसिपल अमाउंट वापस कर देंगे, नहीं करेंगे तो ये होगा, कर देंगे तो ये होगा। जो भी टर्म्स एंड कंडीशन हमारे बीच में साइन हुई, दिस इज अ बॉन्ड। ये क्या बन गया, ये बॉन्ड हो गया। तो बॉन्ड क्या होता है, एक पेपर होता है जिसके ऊपर सारे एग्रीमेंट्स के टर्म्स एंड कंडीशन लिखे होते हैं, ये बॉन्ड होता है। अगर आप उधार किसी को दे रहे हैं तो जिसको उधार दिया, मतलब जिसने लोन लिया है, वो अपना बॉन्ड मार्केट में निकालेगी, दुनिया उन पेपर्स को खरीदेगी, उन बॉन्ड्स को खरीदेगी और कंपनी को पैसा देगी। मैंने इनका ये कागज अपने पास रख लिया जो इन्होंने सारी शर्तें मुझे लिख के दी, और मैंने अपना मनी इनको दे दिया। मैं इन्वेस्टर हूँ और वो लोन लेने वाले हैं, ठीक है, वो डेटर है, मैं क्रेडिटर हूँ। यहाँ तक बात समझ आ गई। जो एग्रीमेंट बना है बीच में, दैट इज अ बॉन्ड।
अब ये बॉन्ड कितने तरीके के होते हैं, अलग-अलग terminology पेपर में पूछी जाती है और बार-बार न्यूज में यूज होती है, तो अपने को वो सारी बातें समझनी है। सबसे पहले है redeemable bond and irredeemable bond. आप लोग कहीं शॉपिंग करते हो तो यूं नहीं होता कूपन कोड लगा लिया, कूपन कोड लगा के वो क्या कहते हैं, रिडीम, भाई क्या यूज कर लें इसको। रिडीम क्या होता है उसको समझो और इररिडीम क्या होता है उसको समझो। जैसे मैंने किसी कंपनी को सौ रुपए लोन दिया, मैंने किसी कंपनी को हंड्रेड रुपीज लोन दिया, उन्होंने मुझे क्या कहा, मैम हम फाइव इयर्स के लिए, हम फाइव इयर्स के लिए टू परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपका ये पैसा ले रहे हैं। अब मैंने ये लोन उनको दिया था दो हज़ार दस में, उन्होंने क्या कहा कि फाइव इयर्स एनुअली आपको टू परसेंट एनुअली जो है इंटरेस्ट हम देते रहेंगे। मतलब दो हज़ार ग्यारह में उन्होंने मुझे क्या कहा, सौ रुपए का दो परसेंट उन्होंने मेरे पास भेज दिया, दो रुपए मुझे दे दिए। एक साल बीत गया, ठीक है, एक साल के बाद मेरा इंटरेस्ट आ गया। दो हज़ार बारह में फिर मेरा दो रुपया मेरे पास आ गया। दो हज़ार तेरह में फिर मेरा दो रुपया मेरे पास आ गया। कितने साल हो गए, कितने साल हो गए, एक दो तीन साल हो गए। दो हज़ार चौदह में फिर मेरे दो रुपए मेरे पास आ गए। दो हज़ार पंद्रह में, अब क्योंकि पांच साल कहे थे, ये दो रुपए भी आ जाएंगे और जो ये मेरे हंड्रेड रुपीज हैं ये भी आ जाएंगे। मतलब मैंने सौ रुपए से कितने रुपए बना लिए, एक सौ दस रुपए बना लिए। पांच साल के दो दो रुपए के हिसाब से मैंने इंटरेस्ट खा लिया और मेरा प्रिंसिपल अमाउंट वापस आ गया। ये जो तरीका होता है इसको हम कहते हैं दिस इज रिडीमेबल। रिडीमेबल जहां आपका इंटरेस्ट के साथ साथ आपका प्रिंसिपल अमाउंट भी वापस आ रहा है, जहां आपका इंटरेस्ट के साथ साथ आपका प्रिंसिपल अमाउंट भी मैच्योरिटी डेट पर वापस आ रहा है, this is redeemable bond. Irredeemable क्या होता है? इररिडीमेबल में देखो स्टूडेंट्स क्या होगा, मैं इसी में एग्जांपल आपको देती हूं। मैंने क्या किया, मैंने दो हज़ार दस में किसी को हंड्रेड रुपीज लोन दे दिया, हंड्रेड रुपीज लोन दे दिया। उन्होंने दो हज़ार ग्यारह में मुझे दो रुपए इंटरेस्ट के दे दिए, टू परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे काम हो रहा है, दो रुपए दे दिए। दो हज़ार बारह में फिर मुझे दो रुपए दे दिए, ठीक है। दो हज़ार तेरह में फिर मुझे दो रुपए दे दिए, दो हज़ार चौदह में फिर मुझे दो रुपए दे दिए, दो हज़ार पंद्रह में फिर मुझे दो रुपए दे दिए। दो, इस तरीके से वो मुझे इंटरेस्ट तो दे रहे हैं लेकिन प्रिंसिपल अमाउंट नहीं दे रहे हैं। वो इंटरेस्ट दे रहे हैं लेकिन मेरा प्रिंसिपल अमाउंट कभी भी वापस नहीं करेंगे। इनको हम क्या कहते हैं, इनको कहते हैं irredeemable bond. These are irredeemable bonds.
आप कहोगे मैम जब सब आपको पता ही है कि आपका प्रिंसिपल वापस नहीं मिलना है तो कोई व्यक्ति इसके अंदर इन्वेस्ट क्यों करता है? Why any person is interesting to invest in these types of bonds? वो क्यों इंटरेस्टेड होगा इस, इस तरीके की इन्वेस्टमेंट करने के लिए? वो इसलिए इंटरेस्टेड होता है क्योंकि जो ये इररिडीमेबल टाइप के बॉन्ड होते हैं जिनमें पहले ही बताया जाता है आपका प्रिंसिपल अमाउंट शायद ही वापस मिले, शायद मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता। वी आर नॉट प्रॉमिसिंग, हम प्रॉमिस नहीं कर रहे हैं, हम कोई प्रॉमिस नहीं कर रहे हैं, मिल भी सकता है प्रिंसिपल वापस, नहीं भी मिल रख-, मिल सकता है। फिर भी कोई इंसान इतना बड़ा रिस्क लेके इसके अंदर इन्वेस्टमेंट क्यों करेगा? क्योंकि जो इररिडीमेबल, इररिडीमेबल बॉन्ड का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो बहुत हाई होता है, लाइक 20%, नॉट 2%, इट्स 20%। वो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो बहुत हाई होता है और लोग लालच में आके इस तरीके की इन्वेस्टमेंट करते हैं। इनको हम कहते हैं इररिडीमेबल बॉन्ड्स। तो हम देख लेते हैं क्या है रिडीमेबल, रेगुलर इंटरेस्ट भी देगा और प्रिंसिपल भी देगा ऑन मैच्योरिटी पे। इररिडीमेबल पे ओनली इंटरेस्ट देगा, प्रिंसिपल नहीं देगा, दे भी सकता है बट नहीं देगा, ठीक है। इररिडीमेबल और रिडीमेबल क्या होता है हमने समझा। Next term is municipal bond. What is the meaning of municipal bond, इसको समझते हैं। म्यूनिसिपल बॉन्ड क्या होते हैं। ये मेरी एक म्यूनिसिपैलिटी है, ये मेरा एक म्यूनिसिपैलिटी है, ठीक है। इस म्यूनिसिपैलिटी में हमको एक पार्क बनाना है। हमको क्या बनाना है? हमको एक पार्क बनाना है। लेकिन मेरी म्यूनिसिपैलिटी के पास पैसे नहीं है उस पार्क को बनाने के। इस म्यूनिसिपैलिटी में जितने भी लोग रहते हैं, जितने भी लोग रहते हैं इस म्यूनिसिपैलिटी में, अब मेरी म्यूनिसिपैलिटी ने सबको क्या कहा कि आप सब लोग हमारे बॉन्ड्स खरीद लीजिए और हमको रुपए दे दीजिए, मेरे को हंड्रेड हंड्रेड रुपीज दे दीजिए और हमारे से ये कागज आप लोग साइन करवा लो, हम विद इंटरेस्ट आपका पैसा वापस करेंगे और जो भी पैसा इकट्ठा हुआ उससे ये म्यूनिसिपैलिटी के अंदर पार्क बन जाएगा। जब फंड आएगा तो इनका पैसा विद इंटरेस्ट वापस कर दिया जाएगा। इसको हम क्या कहते हैं? म्यूनिसिपल बॉन्ड। क्योंकि म्यूनिसिपैलिटी ने इशू किया है म्यूनिसिपैलिटी के काम के लिए, इसको हम क्या कहेंगे? Municipal bond. भारत के अंदर सबसे पहले म्यूनिसिपल बॉन्ड किसने चालू किए थे? ये अहमदाबाद ने सबसे पहले लॉन्च किए थे 1998 में। 2020 में लखनऊ नाइन्थ सिटी बन गया इंडिया के अंदर और नॉर्थ इंडिया में फर्स्ट सिटी बन गया। आई एम टॉकिंग अबाउट 2020 में, ठीक है, 2020 में नॉर्थ इंडिया की फर्स्ट सिटी कौन है? लखनऊ। अहमदाबाद नॉर्थ इंडिया में नहीं है, आप लोगों को ही पता है, ठीक है, ये वेस्टर्न इंडिया के अंदर है। वेस्टर्न इंडिया की फर्स्ट सिटी तो अहमदाबाद हो गया, लेकिन नॉर्थ इंडिया की फर्स्ट सिटी कौन हो गया? नॉर्थ इंडिया की फर्स्ट सिटी जो है वो लखनऊ हो गया। नाइन्थ सिटी है इंडिया में और नॉर्थ इंडिया की फर्स्ट सिटी है लखनऊ, जिसने म्यूनिसिपल बॉन्ड जो है वो लॉन्च किए हैं, ठीक है। अब अगला है ब्रिक्स बॉन्ड। ब्रिक्स बॉन्ड क्या है? आपको पता है ब्रिक्स BANK है, Brazil, Russia, India, China, South Africa, ये पाँच देश मिलकर ब्रिक्स बनाते हैं, जिनको ब्रिक्स नेशन कहते हैं। 2014 में ब्रिक्स नेशन ने एक BANK बनाया था, इन पाँचों देशों ने मिलकर अपना एक BANK बनाया था जिसको कहते हैं हम न्यू डेवलपमेंट BANK, एनडीबी, जिसका हेडक्वार्टर शंघाई चाइना के अंदर है। इन्होंने कुछ बॉन्ड्स जारी किए, मतलब जो ये ब्रिक्स BANK है, जो ये न्यू डेवलपमेंट BANK है, इन्होंने बॉन्ड्स जारी किए ताकि इन पांचों देशों के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स चल सके। ब्राजील में, इंडिया में, चाइना में, साउथ अफ्रीका में, इन देशों के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट चल सकें, इसके लिए इन्होंने बॉन्ड जारी किए, कुछ कागज के टुकड़े जारी किए, कुछ पीस ऑफ पेपर जारी किए, जिसके ऊपर सारी शर्तें, सारी कंडीशन, टर्म एंड कंडीशन लिखी हुई थी कि जो भी व्यक्ति हमको पैसा देगा हम उनको इतना इंटरेस्ट देंगे और उनके इस पैसे को इंफ्रास्ट्रक्चर में यूज करेंगे। इनको हम क्या कहते हैं? ब्रिक बॉन्ड, ठीक है। और किसमें पैसा देना है आपको? यूएस डॉलर्स में पैसा देना है, डॉलर्स में देना है। मान लीजिए मेरे पास 82 रुपीज हैं, मेरे पास 82 रुपीज हैं, तो मैं 82 रुपीज को पहले 1 डॉलर में कन्वर्ट कराऊंगी और फिर ये पैसा जो है उस बॉन्ड में लगाऊंगी। तो ये ब्रिक्स जो BANK है हमारा, नेशनल न्यू डेवलपमेंट BANK, उसने ये लॉन्च किया इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए। इनको हम क्या कहते हैं? ब्रिक्स बॉन्ड। इनको हम क्या नाम से जानते हैं? ब्रिक्स बॉन्ड। तो ब्रिक्स बॉन्ड क्या है? इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट के लिए है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। वर्ल्ड BANK ने कौन सा बॉन्ड शुरू किया? बॉन्ड आई। वर्ल्ड BANK ने कौन सा बॉन्ड जारी किया है? बॉन्ड आई। 2018 में लॉन्च हुआ है वर्ल्ड का first blockchain offered new debt instrument called bond I. मतलब जो भी व्यक्ति इन बॉन्ड्स को खरीदेगा, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी जो क्रिप्टो करेंसी में यूज होती है, उस टेक्नोलॉजी का यूज करके आपको भी उस चेन का हिस्सा बना लिया जाएगा जो भी व्यक्ति इन बॉन्ड्स को खरीद रहा है, ठीक है। तो ब्लॉकचेन ऑफर्ड फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को यूज किया वर्ल्ड BANK जैसी बड़ी इंटरनेशनल फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन ने और बॉन्ड आई बॉन्ड जारी किए। ऑस्ट्रेलिया में इन बॉन्ड्स को बेचा गया, मतलब जो ऑस्ट्रेलिया है वहां पे ये बॉन्ड लॉन्च किए गए ऑस्ट्रेलियन लोगों से पैसा मंगवाने के लिए, ठीक है। और क्या कहा कि आपको 2 साल तक 2% रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से हम लोग इंटरेस्ट देते रहेंगे और आफ्टर 2 इयर्स ये सारा प्रिंसिपल अमाउंट भी आपको वापस कर देंगे। आपको पैसा किस कौन से रुपए में देना है? ऑस्ट्रेलियन डॉलर में आपको ये पैसा देना है, इसलिए इनको कैंगरू बॉन्ड भी कहते हैं या कंगारू बॉन्ड कह दो, कैंगरू बॉन्ड कह दो, बिकॉज ऑस्ट्रेलिया कंगारू, ठीक है। तो कैंगरू बॉन्ड या कंगारू बॉन्ड भी इनको कहते हैं। किसने लॉन्च किया? वर्ल्ड BANK ने। नाम क्या है? बॉन्ड आई। कौन सी टेक्नोलॉजी यूज हो रही है? ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, इथीरियम, जो आपका जैसे डोजी कॉइन, बिटकॉइन, ऐसे ही इथीरियम है ना, इथीरियम वाली ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज किया जा रहा है, ठीक है। तो ये क्या है? ये वर्ल्ड BANK के बॉन्ड आई बॉन्ड है। उसके बाद मसाला बॉन्ड। मसाला बॉन्ड क्या होता है? अब आपको पता है कि मसाला बॉन्ड क्या है, मसाले कहाँ के फेमस है। अब समझाती हूं मैं इसको। भारत के लिए मसाले फेमस है, कहाँ पे? भारत के बाहर, आउटसाइड इंडिया भारत को किस नाम से जाना जा रहा है? आउटसाइड इंडिया भारत की पहचान क्या है? भारत की पहचान है हमारे मसाले, ठीक है, हमारे मसाले, हमारे मसाला। ऑल ओवर वर्ल्ड में भारत के मसाले बहुत फेमस है। आपको पता है केरल के अंदर तो बहुत ही ज्यादा फेमस है।
तो अब क्या हुआ, भारत की एक कंपनी है, भारत की एक कंपनी है एक्स वाई जेड, उसको ऐसा लगता है कि मैं अगर आउटसाइड इंडिया जाऊं, लंदन जाऊं, मैं अगर मान लीजिए कहीं स्विट्जरलैंड जाऊं, मैं मान लीजिए अगर कहीं थाईलैंड जाऊं, तो हमें कोई नहीं जानेगा, हमारी वैल्यू नहीं होगी। हम मानते हैं इंडिया में हमने बहुत नाम बनाया है, लेकिन ऑल ओवर वर्ल्ड में हमारा नाम नहीं बना। ऐसा एक्स वाई जेड जो एक इंडियन कंपनी है वो सोच रही है, जो एक इंडियन कंपनी है वो सोच रही है। तो इस इंडियन कंपनी ने दिमाग लगाया। ये कहाँ गई इंडियन कंपनी? ये इंडियन कंपनी किसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के पास गई, यानी आईएफसी के पास गई, इंटरनेशनल फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन के पास गई, जो वर्ल्ड BANK के अंडर एक डिपार्टमेंट आता है, इंटरनेशनल फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन। और इसको जाके क्या कहती है कि सर आप हमारे लिए बॉन्ड्स जारी कर दीजिए, अगर हम बॉन्ड लॉन्च करेंगे तो दुनिया को यकीन नहीं होगा, लेकिन अगर आप हमारे नाम के लिए, मतलब आप अगर कहेंगे ना कि ये इंडिया कंपनी के लिए हम लोग पैसा इकट्ठा कर रहे हैं, प्लीज पैसा दे दीजिए, तो आपकी बात में दम होगा। जैसे मैं तुमको कह दूं कि फलां से नोट्स ले लेना, दे देगा। आप मुझे क्या कहो, नहीं मैडम आप कॉल कर दो, आप कॉल करोगे ना फिर वो मुझे मना नहीं करेगा। बिल्कुल उसी तरीके से इंडियन कंपनी आईएफसी को क्या कह रही है, सर आप ऑल ओवर वर्ल्ड में हमारे लिए बॉन्ड्स जारी कर दीजिए, जो पैसा आएगा आप अपना कमीशन काट के वो पैसा हमें दे देना। तो ये क्या हुआ, किसी एक नॉन इंडियन एंटिटी ने भारत के लिए, भारत की कंपनी के लिए outside India, outside Bharat bond जारी किए हैं। इनको हम क्या कह रहे हैं, मसाला बॉन्ड। मसाला क्यों नाम दिया? Because India is famous for मसाले। तो वर्ल्ड BANK की जो सिस्टर एजेंसी है इंटरनेशनल फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन, उसने भारत के लिए मसाला बॉन्ड जारी किए ताकि जो इंडिया की पब्लिक सेक्टर कंपनीज हैं या प्राइवेट सेक्टर कंपनीज हैं उनको हेल्प मिल सके। 2015 में आरबीआई ने इंडियन एंटिटीज को भी, अभी तक तो हम आउटसाइड इंडियन कंपनी को कह रहे हैं कि तुम हमारे लिए मसाला बॉन्ड जारी कर दो, अब आरबीआई ने क्या कह दिया, इंडियन एंटिटी को भी कि तुम भी ऐसे मसाला बॉन्ड भारत के बाहर जाके जारी करो और भारत के बाहर से पैसा लेके आओ भारतीय कंपनी के लिए। 2017 में national highway authority of India ने मसाला बॉन्ड जारी किए लंदन स्टॉक एक्सचेंज में ताकि पैसा लंदन से लेके आ सके इंडियन हाईवे प्रोजेक्ट्स के लिए। तो जब भारत के लिए भारत के बाहर से पैसा लाया जा रहा है, या तो किसी इंडियन एंटिटी की मदद से या किसी नॉन इंडियन एंटिटी की मदद से, उसको हम क्या कहते हैं, मसाला बॉन्ड। ठीक है, तो क्या होता है मसाला बॉन्ड हमने जाना। 2019 में केरला फर्स्ट स्टेट बना मसाला बॉन्ड जारी करने के लिए। अब तुम एक बात को समझना, जब तुम मूवी देखने जाते हो तो उस मूवी की रेटिंग देखते हो ना पहले, कितनी रेटिंग है इसकी। कुछ मूवी ऐसी होती है जिसमें ट्रिपल ए प्लस होता है, ठीक है, कुछ किसी में ट्रिपल ए होता है, किसी में डबल बी होता है। तो जितनी ज्यादा अच्छी मूवी है वो उतनी ज्यादा हाई प्राइसेस उतनी ज्यादा हाई प्राइसेस, या फिर आप ऐसा समझें जितनी बढ़िया कंपनी होगी, जितनी रिलायबल कंपनी होगी, वो कंपनी नखरे दिखाएगी। वो क्या कहेगी, नहीं नहीं हम तो दो ही परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट देंगे, लेना हो तो लो। उनको पता है कि हमारी रेटिंग इतनी अच्छी है, दुनिया कम इंटरेस्ट में भी हमारे पास आएगी। बट जिन कंपनी की रेटिंग लो है उनको दुनिया को अट्रैक्ट करने के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट हाई रखना पड़ेगा कि हम 22% रेट ऑफ इंटरेस्ट देंगे। उनको पता है हमारी इमेज अच्छी नहीं है, दुनिया ऐसे तो आएगी नहीं, तो हमको लालच देना पड़ेगा हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट का। तो जिनकी रेटिंग कम होती है कंपनीज की, वो रेट ऑफ इंटरेस्ट हाई देते हैं। ऐसे ही जो केरला का बोर्ड है जिसने मसाला बॉन्ड जारी किए, क्या नाम है, Kerala infrastructure investment fund board, इसने मसाला बॉन्ड जारी किए लंदन स्टॉक एक्सचेंज में, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट हाई रखा, ठीक है, क्योंकि जो मसाला बॉन्ड है, जो के आई I F B है, इसकी रेटिंग डबल बी है, इसलिए इसने हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया। और क्या कहा कि हम पांच साल के लिए आपसे पैसा मांग रहे हैं और 21.5 बिलियन रुपीस हमको इकट्ठा करना है, रूपी में आपको ये पैसा देना पड़ेगा। कौन सी डिनोमिनेशन में? रूपी में आपको ये पैसा देना पड़ेगा। जैसे बोंडाई के लिए जो बोंडाई बॉन्ड वर्ल्ड BANK ने चलाए थे, उसमें पैसा ऑस्ट्रेलियन डॉलर में आ रहा था, इसमें रूपी में पैसा आ रहा है, ठीक है। अगला है, कुछ छोटी छोटी टर्म्स आपको जाननी होंगी। नाम है पांडा बॉन्ड। पांडा नाम याद आते कुछ चाइना आ जाता है, यानी कि कोई नॉन चाइनीज एंटिटी चाइना से बोरो करना चाह रहा है युआन में। समझो, मान लीजिए पाकिस्तान को पैसा चाहिए, पाकिस्तान चाइना जाता है और चाइना के जो चाइनीज लोग हैं उनको कहता है कि हम लोग पांडा बॉन्ड निकाल रहे हैं, ठीक है, हम लोग पांडा बॉन्ड निकाल रहे हैं, ठीक, आप लोग युआन में हमें पैसा दे दीजिए, युआन में हमें पैसा दे दीजिए। यानी किसी नॉन चाइनीज, यानी पाकिस्तान नॉन चाइनीज एंटिटी ने चाइना से पैसा लिया है, चाइना लोगों से पैसा लिया है, उनको क्या नाम दिया? पांडा बॉन्ड। और किसमें लेंगे? युआन में पैसा लेंगे। महाराजा बॉन्ड, भारत के महाराजा भी फेमस हैं, महाराजा कभी भारत से बाहर नहीं गए। यानी कि कोई नॉन इंडियन एंटिटी, मान लीजिए पाकिस्तान ही कह दूं मैं, पाकिस्तान वाले अब इंडिया में आ जाए कि हमको पैसा चाहिए, ठीक है, इंडिया में आ रहे हैं, हमको पैसा चाहिए, हमको रूपी में पैसा दे दो, तो जो बॉन्ड वो देंगे उनको हम क्या कहेंगे? महाराजा बॉन्ड, ठीक है, उनको क्या कहेंगे हम? महाराजा बॉन्ड। मतलब इंडिया से पैसा ले रहे हैं महाराजा बॉन्ड, इंडिया के अंदर से, इंडियंस से पैसा ले रहा है कोई आउटसाइड इंडियन। मसाला बॉन्ड, कोई इंडियन या नॉन इंडियन कंपनी, ठीक है, बाहर, भारत के बाहर से पैसा ला रहा है, भारत के बाहर से पैसा ला रहा है, उसको हम क्या कहेंगे? रूपी डिनोमिनेशन में उसको हम क्या कहेंगे? मसाला बॉन्ड। भारत के बाहर से पैसा ला रहा है भारत के अंदर, इसको हम कहेंगे मसाला बॉन्ड, ठीक है। यहाँ पे कोई नॉन इंडियन एंटिटी इंडिया से बोरो कर रहा है, बोरो फ्रॉम इंडिया, यहाँ बोरो फ्रॉम आउटसाइड इंडिया, यहाँ इंडियन ही, इंडियन से ही पैसा लिया जा रहा है।
ठीक है, और इंडिया के अंदर ही इन्वेस्ट किया जाएगा। यहाँ पे क्या हो रहा है, बिल्कुल भी देखो कंफ्यूज नहीं होना है आपको, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। मैं आपको एग्जाम्पल से बताती हूँ। जैसे मान लीजिए वर्ल्ड BANK है, ठीक है, वर्ल्ड BANK है। वर्ल्ड BANK क्या है, एक नॉन इंडियन एंटिटी है, इंडिया का तो नहीं है ये, ये नॉन इंडियन एंटिटी है। ये क्या करती है, ये इंडिया है, ये भारत के लिए, भारतीय कंपनियों के लिए आउटसाइड इंडिया से कहीं से पैसे ला रही है। मान लीजिए यूएसए से पैसे ले लिए और फिर वो जो मनी आया वो इंडिया को दे रही है इन्वेस्टमेंट करने के लिए। ये तो क्या हो गया, ये तो हो गया मसाला बॉन्ड। क्या हो गया ये, मसाला बॉन्ड, ठीक है। अब मान लीजिए ये वर्ल्ड BANK है, ये वर्ल्ड BANK इंडिया के अंदर से ही पैसा ले रही है, इंडिया के लोगों से पैसा ले रही है। लोगों को क्या लग रहा है, हम रिलायंस को पैसा नहीं दे रहे, हम तो वर्ल्ड BANK को पैसा दे रहे हैं। अच्छा वर्ल्ड BANK के बॉन्ड है, बहुत बढ़िया पाएंगे ये तो। यानी जो पैसा है वो भारत के लोगों से ही लिया जा रहा है और फिर भारत के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर लगाया जा रहा है या किसी भी पर्पस के लिए लगाया जा रहा है। इसको हम क्या कहेंगे, ये महाराजा बॉन्ड है। मतलब भारत के ही लोगों से पैसा लिया जा रहा है भारत के लिए वर्ल्ड महाराजा बॉन्ड। दुनिया भर से पैसा ला रहे हैं भारत के लिए, उसको कहेंगे मसाला बॉन्ड। बात समझ आ गई महाराजा या मसाला बॉन्ड में क्या डिफरेंस है। उसके बाद कंगारू बॉन्ड हमने देखा कि जैसे वर्ल्ड BANK ने, वर्ल्ड BANK ने ऑस्ट्रेलिया से पैसा लिया, वर्ल्ड BANK ने डेवलपमेंट के लिए ऑस्ट्रेलियन लोगों से ऑस्ट्रेलियन डॉलर में पैसा लिया, तो हमने क्या कह दिया, कंगारू बॉन्ड। आप जिस भी देश से उधार मांग रहे हैं ये उसी के नाम पे है। आप देखना, जिस भी देश से उधार मांग रहे हो, यहां चाइना से उधार मांगा, कौन सा हो गया, पांडा बॉन्ड। यहां इंडिया से उधार मांगा, Maharaja bond. Outside India, outside India Bharat किस चीज के लिए फेमस है, मसालों के लिए, मसाला बॉन्ड। ऑस्ट्रेलिया से उधार मांगा, कंगारू बॉन्ड। ये फॉर्मोसा बॉन्ड क्या है, फॉर्मोसा ताइवान को पहले लिंक करते थे, तो बोरो फ्रॉम ताइवान, ताइवान से जब आपको पैसा चाहिए तो क्या कहेंगे उन बॉन्ड्स को, उन पीस ऑफ पेपर को, फॉर्मोसा बॉन्ड, ठीक है, फॉर्मोसा बॉन्ड कहेंगे। उसके बाद कंसोल बॉन्ड क्या होते हैं, अगला बॉन्ड क्या है, कंसोल बॉन्ड। कंसोल बॉन्ड क्या होता है, यूएस और ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इसको नाम दिया था कंसोल बॉन्ड। 1917 में ब्रिटिश गवर्नमेंट और यूएस गवर्नमेंट ने 1870 में इसको यूज किया था। कंसोल का मतलब होता है कंसोलिडेटेड एन्युइटीज। इनकी कोई मैच्योरिटी डेट नहीं होती है, इररिडीमेबल बॉन्ड्स होते हैं, इनका प्रिंसिपल कभी वापस नहीं आएगा। ये क्या होते हैं, ये इररिडीमेबल होते हैं, इनकी कोई मैच्योरिटी डेट नहीं होती, ये परपिचुअल होते हैं, अनंत समय तक चलते रहते हैं, कब तक चलेंगे कुछ नहीं पता, ठीक है। 4 से 5% इंटरेस्ट रेट मिलता रहता है, इनफाइनाइट टाइम पीरियड के लिए, कोई मैच्योरिटी डेट नहीं है, ये इररिडीमेबल बॉन्ड्स है, ठीक है, मतलब ये इररिडीमेबल बॉन्ड्स है। प्रिंसिपल रीपे नहीं होता, इंटरेस्ट मिलता रहता है। इन रियलिटी होता क्या है, गवर्नमेंट कुछ समय के बाद, गवर्नमेंट कुछ समय के बाद उन बॉन्ड्स को वापस खरीद लेती है, बाय बैक कर लेती है, मतलब पैसा दे देती है, प्रिंसिपल दे देती है, पर प्रॉमिस नहीं करती कि हम आपको पैसा दे देंगे, प्रिंसिपल दे देंगे, प्रॉमिस नहीं करेगी। इसी वजह से इररिडीमेबल बॉन्ड इसको कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं इसको? इररिडीमेबल बॉन्ड इसको कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, इसके बाद आगे बढ़ते हैं। Next is elephant bond for black money. अब एलिफेंट बॉन्ड क्या है? एक कमेटी बिठाई गई, डॉक्टर सुरजीत भल्ला कमेटी। क्या कहा गया? कॉमर्स मिनिस्ट्री ने कमेटी बिठाई 2019 मई में, और क्या कहा गया कि एक बॉन्ड जारी करो 25 साल के लिए, और जितने भी लोग अपनी ब्लैक मनी को डिक्लेयर करने के लिए एग्री हैं कि हम अपनी ब्लैक मनी को डिक्लेयर कर देंगे, तो उन ब्लैक मनी का जितना भी पैसा है उनको पनिश मत करो। उनको कहो कि तुम्हारे पास जो ये ब्लैक मनी है उस ब्लैक मनी का एक्स परसेंट आप लोग इन बॉन्ड्स में लगा दो, और आपका ये पैसा 25 साल तक हम रखेंगे, और इस पैसे से हम लोग अलग-अलग डेवलपमेंट का काम करेंगे, भारत के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का काम करेंगे। तो 25 साल एक बड़ा पीरियड है, आपका ब्लैक मनी 25 साल तक हमारे पास ब्लॉक हो जाएगा। बड़ा पीरियड है तो नाम क्या दे दिया? Elephant bond. एलिफेंट बॉन्ड क्या नाम दे दिया? एलिफेंट बॉन्ड। ठीक है, नाम दे दिया एलिफेंट बॉन्ड 25 साल तक कि आपको अपनी ब्लैक मनी का एक्स परसेंट इन्वेस्ट करना पड़ेगा। ठीक है, और जो ये रुपी है वो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए हम लोग यूज करेंगे, ना तो आपको इसका इंटरेस्ट मिलेगा। ठीक है, 25 साल के बाद आपका प्रिंसिपल हम आपको दे देंगे, आपको इंटरेस्ट नहीं मिलेगा 25 साल तक। These are elephant bonds. उसके बाद ग्रीन बॉन्ड। ग्रीन बॉन्ड क्या होते हैं? जो किसी ग्रीन पर्पस के लिए जितना भी पैसा इकट्ठा होगा उसको सिर्फ ग्रीन पर्पस के लिए यूज करेंगे। सोलर एंड पंप लगा रहे हैं कहीं पे, सोलर पैनल्स लगा रहे हैं कहीं पे, विंड मिल लगा रहे हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट्स लगा रहे हैं। ठीक है, मतलब ग्रीन पर्पस के लिए, एनवायरमेंट फ्रेंडली और पॉल्यूशन कंट्रोल के लिए यूज किया जा रहा है वो पैसा। वर्ल्ड के पहले ग्रीन बॉन्ड वर्ल्ड BANK ने लॉन्च किए थे 2007 में। इंडिया के पहला ग्रीन बॉन्ड येस BANK ने जारी किया था 2015 में। ब्रिक्स का जो न्यू डेवलपमेंट BANK है, युवान ग्रीन बॉन्ड चलाया था 2016 में। Indian renewable energy development agency यानी IREDA ने इंडिया का पहला masala green bond London stock exchange में 2018 में लॉन्च किया। गाजियाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन उत्तर प्रदेश ने first ever green municipal bond जारी किया, पहला ग्रीन म्युनिसिपल बॉन्ड। ठीक है, ये क्या है? पहला ग्रीन मसाला बॉन्ड, याद रखोगे। इंडिया का पहला यूरो करेंसी डिनोमिनेशन का जो ग्रीन बॉन्ड है वो पीएफसी ने यानी पावर मिनिस्ट्री ने जारी किया है 2021 में। इन सब बातों को याद रखोगे, ठीक है। तो ग्रीन बॉन्ड क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए। फिर ब्लू बॉन्ड, वो है ना आज डे है सनी सनी एंड ब्लू है पानी पानी, यानी ब्लू मीन्स पानी। तो जो पैसा इकट्ठा हुआ उन बॉन्ड्स के जरिए, आप उसको वाटर प्रोटेक्शन के लिए लगा रहे हो, आप उसको वाटर प्रोटेक्शन के लिए लगा रहे हो, ठीक है, फिशरीज के लिए, मेराइन, अ, या वाटर लाइफ को अच्छा करने के लिए। 2008 में, 18 में सेशल जो है वो दुनिया का पहला ब्लू बॉन्ड जारी करने वाला एक आइलैंड नेशन बना था, ठीक है। सेशल ने सबसे पहले ब्लू बॉन्ड जारी किए थे फिशरी सेक्टर के लिए। उसके बाद ईएसजी बॉन्ड, ईएसजी का पूरा नाम है एनवायरमेंट सोशल एंड गवर्नेंस। ऐसी कंपनीज के अंदर पैसा इन्वेस्ट करना जो लोग एनवायरमेंट फ्रेंडली, सोसाइटी के लिए कुछ अच्छा या गवर्नेंस के लिए कुछ अच्छा काम करते हैं, उनको कहते हैं हम ईएसजी बॉन्ड, ठीक है, जिनका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है। कैटेस्ट्रॉफी बॉन्ड क्या होते हैं? गवर्नमेंट या इंश्योरेंस कंपनी ऐसे बॉन्ड्स को जारी करती है जिसमें इन्वेस्टर प्रॉमिस करते हैं कि हम आपको इतना इंटरेस्ट देते रहेंगे, अगर कोई कैटेस्ट्रॉफ यानी कि कोई डिजास्टर नहीं आता है तब तो हम आपको प्रिंसिपल वापस कर देंगे, अगर कोई डिजास्टर आ जाता है तो हम आपको वो प्रिंसिपल जो है वो वापस नहीं करेंगे, हम आपको हाई एनुअल इंटरेस्ट रेट देते रहेंगे। मान लीजिए बीच में कोई नेचुरल डिजास्टर आ गया, तब तो हम आपको, तब तो हम आपको प्रिंसिपल नहीं वापस करेंगे। भाई डिजास्टर आ गया, आपका पैसा यूज हो गया, हम आपको प्रिंसिपल वापस नहीं कर रहे हैं। अगर कोई डिजास्टर नहीं आया तो हम आपको जो प्रिंसिपल है वो वापस कर देंगे। ये क्या है? ये कैटेस्ट्रॉफी बॉन्ड होते हैं। फिर social impact bond, social impact bond SIDBI ने इशू किए हैं 300 करोड़ रुपए के 2019 में। इसकी मदद कौन कर रहा है? World bank, UN women organisation. ये विमेन लाइवलीहुड बॉन्ड्स है। क्या करेगा सिडबी? ये जितना भी पैसा इकट्ठा होगा इसको माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस यानी छोटे-छोटे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में भेज देगा और कहेगा कि महिलाओं को लोन दिया जाए इस पैसे से, ताकि वो खुद का सेल्फ एंटरप्रेन्योरशिप कुछ कर सकें या कुछ अपने लिए डेवलपमेंट कर सकें। ये 5 साल के लिए 3% एनुअल इंटरेस्ट रेट पे जारी किए जाएँगे, ठीक है। तो ये है सोशल इंपैक्ट बॉन्ड। अब हम कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। ये कह रहा है इनमें से कौन से बॉन्ड ऐसे हैं जिसमें पैसा रूपी डिनोमिनेशन में लिया जाता है। तो मसाला में भी रूपी डिनोमिनेशन में लिया जाता है, आउटसाइड इंडिया से, लंदन से, यूएस से कहेंगे कि रूपी में पैसा हमें दो, और महाराजा में भी क्या कहेंगे, भारतीय लोगों से ही कहेंगे कि हमको पैसा रूपी में दो। तो दोनों में ही क्या है, रूपी डिनोमिनेशन में पैसा जारी किया जाता है। अगला है कि विमेन लाइवलीहुड बॉन्ड किसने जारी किया? अभी हमने देखा सिडबी ने जारी किए हैं 300 करोड़ के, ठीक है। उसके बाद अगला है ईएसजी बॉन्ड में ईएसजी का क्या मतलब है? Environment society governance, environment society governance, option number C, environment society and governance, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है, इसका आंसर आपको देना है कि पहला स्टेट कौन था जिसने मसाला बॉन्ड जारी किए थे।
आई होप आप लोगों को ये सीरीज अच्छी लगी, ये सीरीज पसंद आई, कुछ तो समझ आया आप लोगों को, और इसको हम आगे बढ़ेंगे शेयर मार्केट के अंदर और बहुत सारी बातें जानेंगे। बट इसका आंसर, फोर्थ नंबर क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। मैं देखूंगी कौन क्या आंसर कर रहा है। Thank you so much, take care, bye bye.